Welcome, जय हिंद डिफेंस एस्पिरेंट्स। क्या आपने भी क्लास 12 पास कर लिया है और आप भी इंडियन आर्म फोर्सेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, लेकिन आप इंडियन आर्म फोर्सेस को मेडिकल टर्म्स में ही ज्वाइन करना चाहते हैं, यानी कि आपका जो पैशन है वो ये कि मैं अपनी जो सर्विसेज हैं वो मेडिकल लाइन में रेंडर करूं। तो आज का ये वीडियो आपके लिए खास होने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ ऐसी दो करियर अपॉर्चुनिटीज़ जिसके तहत आप मेडिकल लाइन में इंडियन आर्म फोर्सेस में अपना करियर बना सकते हैं। ना सिर्फ करियर बना सकते हैं बल्कि आप अपने पेरेंट्स को एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट तौर पर फाइनेंशियल एड भी दे सकते हैं, क्योंकि ये दो ऐसी करियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिसमें आपकी फ़ीस बिल्कुल ना के बराबर होती है और आप अच्छे कोर्सेज़ को अच्छे कॉलेजेस से अच्छी डिग्री के साथ में कंप्लीट करते हैं और साथ ही साथ में उसके बाद एक बेहतरीन करियर अपॉर्चुनिटी के तौर पे शॉर्ट सर्विस कमीशन या फिर परमानेंट कमीशन के तौर पर इंडियन आर्म फोर्सेस से जुड़ते हैं। तो यहाँ पे एक ऐसा करियर जहाँ पे आपका पैशन भी होगा और आपकी वर्दी भी होगी, यानी कि आप मेडिकल फील्ड से तो ताल्लुकात रखेंगे ही और आप देश सेवा को भी समर्पित हो जाएंगे। जी हाँ, आज के इस वीडियो में मैं गुरकीरत कौर आप सभी को welcome करती हूँ। जब बात इंडियन आर्म फोर्सेस की होती है तो हम सब का दिल बोलता है, ये दिल मांगे मोर, और कहीं ना कहीं भारत माता की सेवा के लिए अपना सर्वस्व हर व्यक्ति न्यौछावर करना चाहता है। लेकिन इसको करे कैसे? हम कर सकते हैं डेडिकेशन के साथ में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करके, और अपनी सर्विसेज अपने मन चाहे प्रोफेशन में अगर मिल जाए हमें प्रोवाइड करने को तो इससे अच्छी और कौन सी बात हो सकती है। तो आइए आज इस वीडियो के तहत मैं ना सिर्फ फीमेल एस्पिरेंट्स को बल्कि मेल एस्पिरेंट्स को भी एड्रेस करने वाली हूँ। बात जब इंडियन आर्म फोर्सेस की होती है और मेडिकल लाइन की होती है तो जैसे कि आपको पता है मेडिकल लाइंस में एक डॉक्टर्स होते हैं, नर्सेस होते हैं, राइट। तो यदि आप इंडियन आर्म फोर्सेस में एज ए नर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप नर्स नहीं कहलाते, आप नर्सिंग ऑफिसर कहलाते हैं और ये आप ज्वाइन कर सकते हैं by clearing the military nursing services examination. और यदि आप इंडियन आर्म फोर्सेज में एक डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आप डॉक्टर नहीं कहलाते, आप मेडिकल ऑफिसर कहलाते हैं और ये आप काम कर सकते हैं by clearing the AFMC MBBS examination. यदि हम बात करें सबसे पहले career opportunity that is military nursing service की, तो इसके बारे में आपको बता दूं कि ये करियर अपॉर्चुनिटी सिर्फ फीमेल एस्पिरेंट्स के लिए है। वो फीमेल एस्पिरेंट्स जिन्होंने 12th class physics, chemistry, bio अंग्रेजी से पास किया है या अपने अपीयरिंग में है, वो इस एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई कर सकती है। इस एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई करने के बाद में आप बेसिकली इंडियन आर्म फोर्सेस में as a nursing officer recruit होती हैं, जब आप पूरे मेरिट लिस्ट में अच्छे मेरिट ऑर्डर के साथ में पास होती हैं। आपको वर्दी भी मिलती है जो कि बीच कलर की होती है, आपकी यूनिफॉर्म पे वो सितारे भी होते हैं जो आसमान के सितारों से काफ़ी ज़्यादा हसीन और खूबसूरत लगते हैं, क्योंकि आप अपने मन चाहे प्रोफेशन में आ जाते हैं और साथ ही साथ में आप एक ऐसे गवर्नमेंट जॉब में होते हैं, आप एक ऐसी फौज का हिस्सा होते हैं जहाँ पे आप सर्व करते हैं इंडियन आर्म फोर्सेस के अंदर। आपको बता दूं, ये जो मिलिट्री नर्सिंग सर्विस की जॉब के बारे में मैं आपको बता रही हूँ, ये शॉर्ट सर्विस कमीशन और परमानेंट कमीशन दोनों ही तहत पे आपको अवेलेबल होती है। शॉर्ट सर्विस कमीशन का मतलब होता है 14 साल की नौकरी, जिसमें 7 years plus 7 years 14 years की जॉब होती है। वो permanent commission till the age of retirement आपको जॉब अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड होती है। इसका सिलेक्शन प्रोसेस का मैंने एक अलग वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, आप उसको जाके रिव्यू कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं सेकंड अपॉर्चुनिटी की बात करूंगी जो है AFMC MBBS। AFMC MBBS एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जहां पे आप इंडियन आर्म फोर्सेस में एक मेडिकल ऑफिसर बन सकते हैं। यहाँ पर आपको NEET एग्जामिनेशन तो क्वालिफाई करना ही होता है, लेकिन उसके बाद आपको AFMC MBBS का एक अलग क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया होता है जिसको क्वालिफाई करना होता है, और once you qualify then you can just take admission in the reputed AFMC Pune. और AFMC Pune में एडमिशन लेने के बाद में अपनी MBBS training complete करने के बाद में, इंटर्नशिप कंप्लीट करने के बाद में आप फौज में ऑफिसर बन जाते हैं, मेडिकल ऑफिसर, जहाँ पे अगेन आप फौज को शॉर्ट सर्विस कमीशन व परमानेंट कमीशन दोनों के लिए ही ज्वाइन कर सकते हैं। और इन दोनों ही कोर्सेज के बेनिफिट क्या है? बेनिफिट ये है कि ना के बराबर वाली फीस में आप अपनी पढ़ाई को कंप्लीट करते हैं, आप अपने पेरेंट्स के ऊपर बोझ नहीं होते हैं, छोटी सी उम्र में ही आप एक ऑफिसर के पद के लिए सिलेक्ट हो जाते हैं, छोटी सी उम्र पे ही आप इंडिपेंडेंट हो जाते हैं और छोटी सी उम्र में ही आपके सही डिसीजन मेकिंग की वजह से आपकी फैमिली को बेनिफिट होता है और कहीं ना कहीं आप अपने नए करियर को एक अच्छा प्रोग्रेशन दे चुके होते हैं। सो डियर एस्पिरेंट्स, यदि इन दोनों एंट्रीज़ के बारे में जानने में आप इच्छुक हैं तो मेरा अगला वीडियो ज़रूर देखिएगा, जहां पे मैं अलग अलग तौर पे इन दोनों ही कोर्सेज़ को कवर करूंगी और आपको बताऊंगी आप कैसे इसमें एनरोलमेंट ले सकते हैं। साथ ही साथ आपको बताना चाहती हूँ कि इन दोनों ही कोर्सेज़ के एडमिशन्स, that is MNS व AFMC MBBS के एडमिशन Centurion Defence Academy में ओपन है। आप हमें कॉल कर सकते हैं 9795977776 और आप एक एग्जाम की तैयारी के साथ में दो दो एग्जाम्स का बेनिफिट ले सकते हैं। यानी कि हमारा जो टारगेट है कि NEET में 600 प्लस मार्क्स आपको स्कोर कराना, उसी के साथ साथ में आप AFMC MBBS की तैयारी व मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज की तैयारी कर सकते हैं। यानी कि एक तैयारी के साथ में आपके पास में दो करियर अपॉर्चुनिटीज़ ओपन हो जाएंगी। With this aspirants, thank you, जय हिंद।